इस वीडियो में हम css padding के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए css padding क्या होता है? जो आपका कंटेंट है, कंटेंट और बॉर्डर के बीच में ये जो आपको स्पेस दिख रहा है, इसे हम कहते हैं पैडिंग। और पैडिंग को हम चार तरीके से इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हैं। पहला होता है टॉप, फिर राइट, बॉटम और लेफ्ट। इनको लिखने के लिए हमें लिखना होगा padding top, padding right, padding bottom और पैडिंग लेफ्ट। यहाँ पर इस एग्जाम्पल को आप देख सकते हो। यहाँ पे हमने एक डिव लिया है और इस डिव का हमने चारों तरफ से पैडिंग अलग-अलग दे दिया है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने टॉप में 50 लिया है, इसको मैं 10 कर देता हूँ। तो ये वाला जो पैडिंग है बॉर्डर और कंटेंट के बीच में, वो देखिए कम हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पर कम हो गया। तो इस तरीके से आप अपने हिसाब से पैडिंग अप्लाई कर सकते हो। अगर हम शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी की बात करें तो इन चारों को अलग-अलग लिखने की जगह हम डायरेक्टली यूज कर सकते हैं पैडिंग, और इसमें हमें चार वैल्यू पास करनी पड़ती है। पहला टॉप होता है, दूसरा राइट, तीसरा बॉटम और चौथा लेफ्ट। अगर आप तीन वैल्यू पास करोगे पैडिंग के अंदर तो पहला तो टॉप होगा, सेकंड जो होगा वो राइट और लेफ्ट में चला जाएगा, और जो थर्ड है वो बॉटम पे चला जाएगा। उसी तरीके से अगर आप दो ही वैल्यू यूज करते हो तो पहली वैल्यू जो है वो टॉप और बॉटम और सेकंड वैल्यू लेफ्ट और राइट में अप्लाई हो जाती है। तो ये था हमारा शॉर्ट हैंड। नेक्स्ट हमारा है पैडिंग एंड एलिमेंट विड्थ। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। देखिए अगर हमारे पास कोई डिव है तो अगर हमने डिव की विड्थ 300 दिया है और पैडिंग 25 दिया है तो टोटल विड्थ जो डिव की बनेगी वो 300 प्लस 25 जो लेफ्ट साइड में पैडिंग है और 25 जो राइट साइड में पैडिंग है, तो टोटल इसकी विड्थ बन जाएगी 350 पिक्सल्स की। तो अगर आप चाहते हो कि जितना आप विड्थ दे देते हो उतना ही विड्थ हो और पैडिंग उसके अंदर इंक्लूड हो जाए, तो आपको यूज करना पड़ेगा बॉक्स साइजिंग प्रॉपर्टी, और इसे हम देंगे बॉक्स साइजिंग बॉर्डर बॉक्स। तो इससे क्या होगा दोस्तों, आपकी विड्थ 300 ही रहेगी, पैडिंग ऑटोमेटिकली अंदर में अप्लाई हो जाएगा। इस एग्जाम्पल को आप करके देख लेना और ये सारी प्रॉपर्टीज़ मैंने आपको बता दी है। तो दोस्तों ये था CSS padding. I hope आपको क्लियर होगा। चलिए मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।